आदाब, नमस्कार, TheRedMike में आपका स्वागत है। आज से ठीक एक हफ्ते पहले उत्तर प्रदेश के hathras में हरिनारायण, जिसको साकार हरि कहते हैं, भोले बाबा कहते हैं, उसका नाम सूरजपाल है, उसका एक सत्संग था जिसमें भगदड़ मच गई। उस भगदड़ में 121 लोगों की मौत हुई। अब 121 लोगों की मौत कैसे हुई और जो इक्कीस, 121 मौतें हुई हैं उनका इंसाफ कैसे दिलाया जाए, इसको लेकर के उत्तर प्रदेश सरकार ने योगी आदित्यनाथ की कहने पर एक SIT का गठन किया, यानी एक जांच के लिए कि कौन दोषी है, किस वजह से हुआ, सब पर रिपोर्ट दे। उस रिपोर्ट को आज योगी आदित्यनाथ को सौंप दिया गया है। 900 पेजेस की ये रिपोर्ट है। इन 900 पेजेस की रिपोर्ट में जो ये SIT है उसने 150 अफसरों, कर्मचारियों, पीड़ितों, परिवारों के बयान दर्ज किए हैं। और इस SIT की रिपोर्ट में जो हमारे सोर्सेज हैं वो ये बता रहे हैं कि SIT की रिपोर्ट में दोषी जानते हैं किसको बनाया है? सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। जो SIT की रिपोर्ट है उसमें दोषी आयोजकों को माना है, इस रिपोर्ट में बाबा को दोषी नहीं माना है। बाबा को ये SIT नहीं मानती है कि बाबा का दोष है। साथ ही साथ इस पूरी SIT ने जिन ऑफिसर्स ने, प्रशासन के लेवल पर जिन ऑफिसर्स, ऑफिसर्स ने गड़बड़ी की या मान लीजिए लापरवाही करी, उनकी भी एक लिस्ट तैयार की गई है। और ये 24 घंटे में रिपोर्ट देनी थी, लेकिन ये रिपोर्ट देने में 6 दिन का वक्त लग गया। आगरा जोन के आईजी हैं अनुपम कुलश्रेष्ठ, वो इस SIT के चीफ हैं। इस पूरे मामले में एक तो SIT की जांच चल ही रही है और इसके साथ-साथ एक न्यायिक आयोग यानी जुडिशियल कमीशन भी बना दिया गया है, जिसके अध्यक्ष ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव हैं जो कि हाई कोर्ट रिटायर्ड हैं। उसमें भावेश कुमार, भवेश कुमार सिंह हैं जो रिटायर्ड आईपीएस हैं और हेमंत राव हैं जो रिटायर्ड आईएएस हैं। और आ, ये 2 महीनों में अपनी जांच करके देंगे। जिन बिंदुओं पर जांच करेंगे उनमें से एक बिंदु है कि, आ, कि जो आयोजन किया गया उसमें जो परमिशन दी गई, उसमें जो शर्तें थी उसका पालन किया गया है या नहीं किया गया है, या कोई दुर्घटना है या कोई षड्यंत्र है या कोई सुनियोजित अपराध घटना है। प्रशासन ने कार्यक्रम के दौरान आई भीड़ का नियंत्रण, कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए क्या-क्या किया, उन कारणों और परिस्थितियों का भी पता लगाना जिस कारण भगदड़ की स्थिति बनी। अब कुछ चीजों पर हम आपका हम चाहेंगे कि आप गौर फरमाएं। पहली चीज़ ये कि इस पूरे मामले में अस्सी हज़ार लोगों की अनुमति दी थी, लेकिन आए तीन लाख लोग। तो उन अस्सी हज़ार लोगों की अनुमति जब दी यूपी पुलिस ने और उसमें तीन लाख लोग आए, तो वहाँ पर सुबह समागम शुरू हुआ और भीड़ तो पहले ही आने लग जाती है। तो यूपी पुलिस की जो लोकल इंटेलिजेंस यूनिट थी उसने क्या किया? क्या उसकी जवाबदेही तय होगी? क्या उसकी जिम्मेदारी तय होगी? इस पूरे मामले में जो एफआईआर है उसमें बाबा का नाम नहीं है। इस पूरे मामले में जो एफआईआर है, वेद प्रकाश मधुकर जो आ, मुख्य आयोजक है उसको आ, बनाया है आरोपी और उसकी गिरफ्तारी करने की पुरजोर कोशिश की जा रही है। वहीं बाबा के वकील एपी शाह हैं और एपी शाह का ये कहना है कि आ, किसी ने जहरीला स्प्रे कर दिया जिस वजह से भगदड़ हो गई। अब बाबा की तरफ से ये कॉन्स्पिरेसी दी जा रही है, ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी चढ़ाई जा रही है कि वहाँ तो सब कुछ बढ़िया से हो रहा था कि बाबा तो आयोजन करते रहते हैं और ये पहली बार तो है नहीं कि बाबा ये आयोजन कर रहे हैं। बाबा आराम से आए दिन ये आयोजन करते हैं, लेकिन किसी ने आकर के जहरीला स्प्रे डाल दिया जब बाबा जा रहे थे। और बाबा जब जा रहे थे तो जहरीले स्प्रे से वहां पर लोग बिलबिला गए और धक अफरा तफरी और धक्का मुक्की का माहौल हो गया। वहीं जो एसडीएम की रिपोर्ट है वो ये कहती है कि बाबा निकला तो उसके चरण की धूल उठाने के लिए, जिसे रज कहते हैं, वो उठाने के लिए आ, वहाँ पर आ, भक्त जुड़े, आ, झुके और बाबा को छूने की कोशिश की, जिसके बाद जो सुरक्षाकर्मी है बाबा के, जो प्राइवेट मिलिशिया है बाबा की, उसने लोगों के साथ धक्का मुक्की की, डंडे से पीछे धक्का दिया, उसी में भगदड़ मच गई। तो एक प्रशासन का तर्क है, एक, एक एपी सिंह का तर्क है जो कि लॉयर हैं बाबा के और बाबा के बिहाफ पर बयान दे रहे हैं। बाबा कह रहे हैं बहुत दुखद है, एक षड्यंत्र के तहत किया गया है और षड्यंत्र की जांच होगी। अरे भाई, तुम बाबा हो, तुम्हारे नाम पे लोग आ रहे हैं, आयोजकों ने लोग नहीं बुलाए हैं कि भाई Saurabh Shukla आज फलाना ये आयोजित कर देते हैं, क्या मेरे नाम पे आएंगे? भाई मान लीजिए मैं किसी का अनुयायी हूँ, कोई कल्ट फिगर है, लोग उसके लिए आएंगे ना, मैं तो एक प्यादा हूँ, मैं तो एक मोहरा हूँ। तो UP सरकार या जो जांच आयोग प्रशासन का है, जिसने SIT दी है, जो आगरा जोन के आईजी हैं उनकी अध्यक्षता में, वो जांच आयोग क्यों बचा रहा है बाबा को? बाबा पर कोई हाथ डालने के लिए तैयार क्यों नहीं है? टीवी चैनलों पर आप देख रहे होंगे चल रहा है बाबा फरार है, बाबा फरार है, बाबा फरार है। कहीं कोई फरार नहीं है बाबा। बाबा बढ़िया अपने आश्रम में है और बाबा को कोई नहीं ढूंढ रहा है। कब पकड़ा जाएगा बाबा? अरे बाबा नहीं पकड़ा जाएगा। यूपी पुलिस को नहीं लगता है कि बाबा को पकड़ना है। अरे भाई, वोट बैंक पॉलिटिक्स भी तो कुछ होती है।
देश में राजनीति पीडीए की चल रही है, बाबा पिछड़ी जाति के हैं, बाबा के ज़्यादातर अनुयायी पिछड़ी जाति के हैं और हमें तो ये भी पता चला है कि तमाम आईएएस, आईपीएस, पुलिस वाले भी बाबा के भक्त हैं, तो बाबा को मुखबरी भी कर रहे हैं। तो जांच जो हो रही है उसी के अंदर से कहो बाबा को बता दें कि आज जांच में ये हुआ है, जांच में वो हुआ है, जांच में ऐसा आया है, ऐसा पाया है। इस पूरे मामले में सिर्फ एक राजनेता है जिन्होंने हिम्मत की है और प्रशासन से जवाब मांगा है कि बाबा की गिरफ्तारी की जाए। rahulgandhi गए वहां पर, अच्छी बात है, मरहम लगा वहां जिन्होंने अपनों को खोया है, 121 लोगों की मौत हुई है, मरहम लगा, अच्छा जेस्चर है, लेकिन उन्होंने बाबा की गिरफ्तारी की मांग नहीं की। सिर्फ एक नेता ने बाबा की गिरफ्तारी की मांग की है, वो है बहन कुमारी मायावती, बसपा सुप्रीमो। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि अंधविश्वास में मत माने लोग, ढोंगियों के चक्कर में ना पड़े लोग, जिसको ताकत मिली है उसे संविधान ने ताकत दी है, बाबा बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को माने आप, उनकी वजह से ताकत मिली है, अंधविश्वास में ना पड़े और बाबा को पकड़ के सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए ताकि फिर कोई ऐसा बाबा अस्सी हजार लोगों की अनुमति लेकर के तीन लाख लोग ना बुला ले। कई सवाल हम अपने आप से पूछ रहे हैं। बाबा के चौखट पर हर राजनीतिक दल के लोग जाकर के मत्था टेकते हैं, तो नहीं चाहती है यूपी पुलिस या यूपी प्रशासन योगी आदित्यनाथ के बाबा को पकड़ा जाए। कानून व्यवस्था पर 2022 में योगी आदित्यनाथ चुनाव जीत करके आए थे, तो उनको ये तय नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस देश में सारे कदम, सारे निर्णय न्याय देने की कोशिश भी वोट बैंक पॉलिटिक्स के हिसाब से होती है। SIT की रिपोर्ट में बाबा को दोषी नहीं माना गया है, ना बाबा को ढूंढा जा रहा है, ना बाबा फरार है, बाबा अपने आश्रम में है, बाबा अपने भक्तों से बातचीत कर रहा है, बाबा अपने आ, जो डेली रूटीन है इसी में बैठना, खाना पीना, जैसा जो बाबा का चलता होगा वो चल रहा है और लोगों की आस्था इंटैक्ट है। किसको चाहिए न्याय? Saurabh Shukla को चाहिए न्याय? प्रशासन को चाहिए न्याय? मुझे किसी अधिकारी ने बोला कि नहीं किसको चाहिए न्याय, उनके भक्त तो न्याय मांग ही नहीं रहे हैं। वो तो लोग ये कह रहे हैं कि अरे मैं भी मर जाती तो सीधे मुझे बाबा के नाम पर, बाबा के सत्संग में मरती तो मुझे मोक्ष प्राप्ति होती है, मेरा तो जीवन सफल हो जाता, उन्हें तो न्याय नहीं चाहिए। अरे अगर वो न्याय नहीं मान रहे हैं, वो अंधविश्वासी हो गए हैं, तो प्रशासन की क्या जिम्मेदारी है? क्या प्रशासन कोई न्याय मांगेगा तभी न्याय देगा? प्रशासन तो भाई न्याय देने के लिए है पुलिस। अब दो महीने न्यायिक आयोग जांच करेगा, वो दो महीने जांच होगी न्यायिक आयोग की, फिर रिपोर्ट सबमिट होगी, तब तक दो महीने में गंगा जी में कितना पानी बह जाएगा। Justice delayed is justice justice denied.
लेकिन सबसे बड़ी समस्या यह है कि यहाँ इस देश में वोट बैंक पॉलिटिक्स के हिसाब से न्याय भी दिया जाता है। क्या यही वजह है कि बाबा के गिरबान तक नहीं पहुंच रहे हैं कानून के हाथ? क्यों बाबा से एक बार ही बुला के पूछताछ नहीं की गई? न्यायिक आयोग ने भी बाबा को क्यों नहीं बुलाया कि बाबा को बुला के पूछा जाए कि भाई समागम तो तुम्हारा था, लोग तो तुम्हारे नाम पर आए, बुलाया किसी भी ने भी था, लेकिन बाबा पर कोई हाथ डालने को तैयार नहीं है। अब लोग पूछ रहे हैं कौन बचा रहा है बाबा को? अरे कौन बचा रहा है? सरकार किसकी है? प्रशासन किसका है? क्या अखिलेश यादव बचा लेंगे बाबा को? क्या rahulgandhi बचा लेंगे बाबा को? या मायावती बचा लेंगे बाबा को? इस SIT की रिपोर्ट की बेसिस पर, उसके आधार पर पहली कार्रवाई हुई है प्रशासन की तरफ से। सिकंदरा राऊ के एसडीएम, जिसके इलाके में यह आयोजन हुआ, उसको सस्पेंड किया गया है। पुलिस के सर्किल ऑफिसर, जिसको डीएसपी भी कहते हैं, उसको सस्पेंड किया गया है। साथ में तीन और प्रशासनिक कर्मचारियों को सस्पेंड कर किया गया है। यानी पुलिस और प्रशासन की जिम्मेदारी तय हो रही है, लेकिन बाबा की कोई जिम्मेदारी नहीं तय हुई है। बाबा पर हम हाथ नहीं डालेंगे, बाबा तक हम पूछताछ के लिए भी नहीं जाएंगे, ये भी साफ हो रहा है। आराम से सिट बैक और सोचिए कि कब आपकी आस्था अंधविश्वास में तब्दील हो जाती है, कब आपका विश्वास अंधविश्वास बन जाता है। 121 मौतें हुई हैं और एक हफ्ते होने के बाद भी अगर जो सरकारी दस्तावेज है या सरकार है या पुलिस है उसके हाथ बाबा तक नहीं पहुंचे हैं, तो समझ लीजिए कि 121 मौतों के असल दोषियों को क्या कभी इंसाफ मिल पाएगा। सहयोगी लक्ष्य के साथ Saurabh Shukla, TheRedMike.